जैसा कि आपने बताया था कि कंप्यूटर में किसी प्रोग्राम पर कार्य करने के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम की आवश्यकता होती है। क्या आप हमें ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में विस्तार से बता सकती हैं?
बिल्कुल रोहन, चलो हम ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में विस्तार से विचार करते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम एक प्रोग्राम है जो कंप्यूटर के अन्य प्रोग्रामों से पारस्परिक संबंध स्थापित करने में हमारी सहायता करता है। ऑपरेटिंग सिस्टम के बिना कंप्यूटर बेकार है। कई तरह के ऑपरेटिंग सिस्टम उपलब्ध होते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम प्रयोगकर्ता व कंप्यूटर के मध्य एक माध्यम का कार्य करता है। सभी प्रोग्रामों को चलने के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम की आवश्यकता होती है, परंतु ऑपरेटिंग सिस्टम स्वतः ही चालू होता है। कंप्यूटर को चालू करते ही ऑपरेटिंग सिस्टम स्वतः ही चालू हो जाता है। ऑपरेटिंग सिस्टम के मुख्य कार्य हैं, यह कंप्यूटर को नियंत्रित करता है और उसके सभी भागों को उचित संबंध में लाता है। यह उपयोगकर्ता व कंप्यूटर के मध्य पारस्परिक संबंधों को सुगम करता है। यह इनपुट व आउटपुट यंत्रों को नियंत्रित करता है। यह कंप्यूटर प्रोग्राम के निष्पादन को नियंत्रित करता है। यह कंप्यूटर की मुख्य मेमोरी के प्रयोग को व्यवस्थित रखता है। यह फाइलों को व्यवस्थित रखने व उनसे काम लेने में आपकी सहायता करता है। ऑपरेटिंग सिस्टम को दो भागों में वर्गीकृत किया जा सकता है। Character user interface CUI, graphical user interface GUI। एक एक कर हम इनके बारे में विचार करते हैं। कैरेक्टर यूजर इंटरफेस CUI में किसी तरह के आइकॉन या चित्र नहीं होते हैं। यह केवल लेख व अक्षरों पर चलता है। हम CUI पर लेखीय निर्देश जैसे रीनेम, CLS, CD, MD और DIR या डायरेक्टरी पर कमांड निर्देश देकर कार्य कर सकते हैं। CUI का एक उदाहरण है disk operating system. Graphical user interface GUI की पृष्ठभूमि चित्र वाली होती है और साथ-साथ बहुत सारे आइकॉन भी होते हैं। GUI के उदाहरण हैं Windows XP, Windows XNT, Windows 7 और उबंटू।
GUI को पुनः दो भागों में विभाजित किया जा सकता है। सांपत्तिक मालिकाना सॉफ्टवेयर और स्वतंत्र या मुक्त सॉफ्टवेयर। मालिकाना सॉफ्टवेयर एक प्रकार का कंप्यूटर सॉफ्टवेयर है, जिसकी अनुज्ञप्ति कॉपीराइट धारक के विशिष्ट कानूनी अधिकार के अधीन होती है। मालिकाना सॉफ्टवेयर के उपयोग के लिए अनुज्ञप्ति की आवश्यकता होती है, जो उसकी फ़ीस देने या भुगतान करने के बाद ही प्राप्त होता है। इनका प्रयोग वैध अनुज्ञप्ति के बाद ही किया जा सकता है। उपयोगकर्ता इनको न तो परिवर्तित, न साझा कर सकता है, न ही पढ़ सकता है और न ही पुनर्वितरित कर सकता है। मालिकाना सॉफ्टवेयर के सामान्य उदाहरण हैं Microsoft, Apple INC, IBM operating system व यूनिसिस। स्वतंत्र या मुक्त सॉफ्टवेयर वे सॉफ्टवेयर हैं जिनको उपयोगकर्ता इंटरनेट से बिना किसी फ़ीस के डाउनलोड कर सकता है। यह एक खुले लाइसेंस स्रोत के तहत उपलब्ध होते हैं, जो उपयोगकर्ता को सॉफ्टवेयर परिवर्तित करने, साझा करने और पुनर्वितरित करने की आज़ादी देता है। यद्यपि परिवर्तन करने के लिए कॉपीराइट अधिकार नहीं दिए गए होते हैं। स्वतंत्र या मुक्त सॉफ्टवेयर के सामान्य उदाहरण हैं यूनिक्स, लाइनक्स, ऑरोरा यूएक्स और ओनिन सोलरिस। हमें माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ के बारे में जानना चाहिए, जो कि सबसे ज़्यादा प्रचलित ऑपरेटिंग सिस्टम है।
अरे हाँ, मैंने माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ के बारे में बहुत सुना है।
माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विकसित किए गए एवं बेचे गए ग्राफिकल इंटरफेस ऑपरेटिंग सिस्टम की श्रृंखला है। अधिकतर जिन कंप्यूटरों का हम प्रयोग करते हैं, उनमें माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ का ऑपरेटिंग सिस्टम पूर्व स्थापित होता है। यदि आपके कंप्यूटर में विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है तो आप अनुज्ञप्त प्राप्त सॉफ्टवेयर प्रमाणित सॉफ्टवेयर विक्रेता के यहाँ से खरीद सकते हैं। इसके अतिरिक्त इस सॉफ्टवेयर को माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट से ऑनलाइन भी खरीदा जा सकता है। GUI इंटरफेस प्रोग्राम प्रयोग करने व उनको संगठित करने में आपकी सहायता करता है। विंडोज़ विजिविग प्रकार के इंटरफेस होते हैं, जिसका अर्थ है कि जो आप देखते हैं वही आप प्राप्त करते हैं। यदि आपके कंप्यूटर का ऑपरेटिंग सिस्टम विंडोज़ है तो कंप्यूटर चालू करते ही सबसे पहले दिखने वाली स्क्रीन डेस्कटॉप कहलाती है। आप विंडोज़ डेस्कटॉप का प्रयोग सभी प्रोग्राम संचालित करने, संगठित करने में कर सकते हैं।
डेस्कटॉप दो भागों में विभाजित होता है, मुख्य भाग या विंडोज़ डेस्कटॉप तथा टास्क बार। नीचे पतली पट्टी को टास्क बार कहते हैं। टास्क बार में स्टार्ट बटन होता है, जिसके ज़रिए हम कंप्यूटर के अन्य प्रोग्रामों तक पहुँच सकते हैं। टास्क बार की पृष्ठभूमि को वॉलपेपर कहते हैं। कंप्यूटर आरंभ करने पर सबसे पहले दिखने वाली स्क्रीन डेस्कटॉप कहलाती है। डेस्कटॉप पर दिखने वाली छोटे छोटे चित्र आइकॉन कहलाते हैं। यह आइकॉन फ़ाइल, प्रोग्राम और फोल्डर के शॉर्टकट छोटे रास्ते हैं, जिनके ज़रिए इनमें आसानी से व जल्दी से पहुँचा जा सकता है। स्क्रीन के सबसे नीचे क्षितिज के समानांतर पट्टी को टास्क बार कहते हैं। टास्क बार पर एक और स्टार्ट बटन और दूसरी तरफ़ कई छोटे छोटे आइकॉन व शॉर्टकट होते हैं। कंप्यूटर पर चल रहे सभी उपयोजन व प्रोग्राम टास्क बार पर आइकॉन के रूप में दिखते हैं। कंप्यूटर पर चल रहे सभी एप्लीकेशन व प्रोग्राम इन्हीं आइकॉन के द्वारा एक्सेस उपयोग किए जा सकते हैं। टास्क बार कंप्यूटर पर चल रहे विभिन्न प्रोग्रामों में एक से दूसरे पर जाने का रास्ता उपलब्ध कराता है। यदि बहुत सारे एप्लीकेशन प्रोग्राम चल रहे हों और टास्क बार पर सभी आइकॉनों के लिए स्थान कम हो तो एक तरह के आइकॉन एक समूह में आ जाते हैं। स्टार्ट बटन के द्वारा आप अन्य प्रोग्रामों व सिस्टम की अन्य उपयोगिताओं का प्रयोग कर सकते हैं। स्टार्ट मेन्यू में मौजूद कंट्रोल पैनल का उपयोग कंप्यूटर में विभिन्न हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के विन्यासों या सेटिंग को बदलने के लिए किया जाता है। स्टार्ट मेन्यू के हेल्प और सपोर्ट मेन्यू का उपयोग विंडोज़ पर कार्य के दौरान आवश्यकता पड़ने पर सहायता प्राप्त करने के लिए किया जाता है। स्टार्ट मेन्यू की सहायता से आप मात्र एक क्लिक में कंप्यूटर को बंद कर सकते हैं, लॉग ऑफ़ या पुनः चालू कर सकते हैं। निम्न प्रक्रिया से आप अपने सिस्टम की तारीख व समय परिवर्तित कर सकते हैं। पहले टास्क बार पर दाईं ओर दिख रहे तारीख व समय पर क्लिक करें। तब एक घड़ी व कैलेंडर प्रकट होगा। टास्क बार पर तारीख व समय पर क्लिक करें। तब समय व तारीख परिवर्तन लिंक पर क्लिक करें। तत्पश्चात समय व तारीख परिवर्तन बटन पर क्लिक करें। समय व तारीख निर्धारित करें। समय व तारीख परिवर्तन को सुरक्षित करने के लिए हाँ पर क्लिक करें और समय व तारीख डायलॉग कोष्ठ पर वापस आएँ। परिवर्तन सुरक्षित करने के लिए हाँ पर क्लिक करें। समय व तारीख डायलॉग कोष्ठ को बंद। डेस्कटॉप दर्शाने वाली स्क्रीन का वह भाग है जिसे आप कंप्यूटर लॉग ऑन करने पर देखते हैं। आइकॉनों के पीछे दिखने वाले चित्र दृश्य को वॉलपेपर अथवा डेस्कटॉप की पृष्ठभूमि कहते हैं।
जब आप अपने कंप्यूटर को कुछ समय के लिए निष्क्रिय छोड़ देते हैं तो एक चित्र अथवा लेख की चलचित्र की प्रदर्शित होती है। इसे स्क्रीन सेवर कहते हैं। डेस्कटॉप की पृष्ठभूमि परिवर्तित करना। आप अपने कंप्यूटर के वॉलपेपर अथवा डेस्कटॉप की पृष्ठभूमि आइकॉनों को अपनी इच्छा के चित्र और दृश्य से बदल सकते हैं। पहला, डेस्कटॉप के खाली स्थान पर माउस का दायां राइट क्लिक बटन दबाएँ। तत्पश्चात सूची के वैयक्तिक विकल्प पर क्लिक करें। तत्पश्चात डेस्कटॉप की पृष्ठभूमि लिंक पर क्लिक करें। तत्पश्चात चित्र का चयन करें और उसे डेस्कटॉप की पृष्ठभूमि की नियत करें। अंत में सेव या सुरक्षित बटन दबाकर परिवर्तनों को सुरक्षित करें। स्क्रीन सेवर नियत करना। यदि आप डेस्कटॉप की स्क्रीन सेवर परिवर्तित करना चाहते हैं तो यह प्रक्रिया अपनाएँ। पहला, डेस्कटॉप के खाली स्थान पर उस माउस का दायां राइट क्लिक बटन दबाएँ। तत्पश्चात सूची के वैयक्तिक विकल्प पर क्लिक करें। तत्पश्चात डेस्कटॉप की स्क्रीन सेवर लिंक पर क्लिक करें। तब स्क्रीन सेवर का ड्रॉप डाउन मेन्यू पर क्लिक कर सूची से स्क्रीन सेवर चुनें। तत्पश्चात स्क्रीन सेवर चालू करने के लिए वेट कॉम्बो बॉक्स से प्रतीक्षा समय के मिनट निर्धारित करें। तत्पश्चात प्रीव्यू बटन पर क्लिक कर स्क्रीन सेवर देखें। तब निर्धारित बटन पर क्लिक कर स्क्रीन सेवर को निर्धारित करें। अंत में सेव या सुरक्षित बटन दबाकर परिवर्तनों को सुरक्षित करें। अब रोहन, यह याद रखें कि एक कंप्यूटर में ऑपरेटिंग सिस्टम व व्यक्तिगत कार्यक्रमों के लिए उपलब्ध किसी सूचना को फ़ाइल कहते हैं। एक फ़ाइल एक दस्तावेज़, चित्र, संगीत या चलचित्र हो सकती है। ढेर सारी फाइलों को एक स्थान पर रखने के लिए आप एक फोल्डर बनाते हैं। आप कंप्यूटर की किसी भी ड्राइव में फ़ाइल या फोल्डर बना सकते हैं। फ़ाइल या फोल्डर बनाने के पश्चात आप उसका नाम बदल सकते हैं, उसकी प्रतिलिपि बना सकते हैं, उसे कहीं और पेस्ट कर सकते हैं और उसे आवश्यकता अनुसार मिटा भी सकते हैं।
हम किसी ड्राइव में एक नया फोल्डर कैसे बनाते हैं?
आसान है, बस निम्न प्रक्रिया अपनाओ। पहले स्टार्ट बटन को दबाकर स्टार्ट मेन्यू को खोलें। तब कंप्यूटर विंडो या विंडोज़ एक्सप्लोरर प्रदर्शित करने के लिए कंप्यूटर पर क्लिक करें। तब डी ड्राइव में उपलब्ध सामग्री देखने के लिए क्लिक डी ड्राइव पर क्लिक करें। तब नया फोल्डर बनाने के लिए मेन्यू बार में नए फोल्डर पर क्लिक करें। नए फोल्डर को नाम दे सकते हैं और एंटर दबाएँ।
आप फोल्डर के अंदर भी फोल्डर बना सकते हैं, जिसे सब फोल्डर कहते हैं। एक फोल्डर का चयन करें और उसे खोलें। उसमें खाली स्थान पर राइट क्लिक करें तो पॉपअप मेन्यू प्रकट होगा। उसमें सबसे पहले नया पर क्लिक करें और फिर फोल्डर चुनें। एक फोल्डर सृजित हो जाएगा। फ़ाइल फोल्डर को खोलने के लिए निम्न का अनुसरण करें। पहले स्टार्ट बटन को दबा स्टार्ट मेन्यू को खोलें। तब कंप्यूटर विंडो या विंडोज़ एक्सप्लोरर प्रदर्शित करने के लिए कंप्यूटर पर क्लिक करें। तब डी ड्राइव में उपलब्ध सामग्री देखने के लिए डी ड्राइव पर क्लिक करें। तब जिस फोल्डर को आप खोलना चाहते हैं, उस पर डबल क्लिक करें। उसे फोल्डर के अंदर जिस सब फोल्डर या फ़ाइल को आप खोलना चाहते हैं, पर डबल क्लिक करें। फ़ाइल या फोल्डर को कैसे संरक्षित करें या नाम बदलें। जब आप डी ड्राइव में फोल्डर या सब फोल्डर या फ़ाइल बनाते हैं तो स्वचालित रूप से न्यू फोल्डर या न्यू टेक्स्ट डॉक्यूमेंट के नाम से संरक्षित हो जाता है। फोल्डर या सब फोल्डर या फ़ाइल का नाम बदलने के लिए उस पर राइट क्लिक करें। नए पॉपअप में नाम परिवर्तित करें, रीनेम चुनें। नया नाम लिखें और एंटर दबाएँ। फोल्डर या सब फोल्डर या फ़ाइल का नाम परिवर्तित हो जाएगा। विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम में कुछ सहायक सामग्री होती है, जो अत्यंत उपयोगी होती हैं। हम इन उपयोगी सामग्रियों में से कुछ के विषय में सीखते हैं। इन उपयोगी सामग्रियों को देखने के लिए निम्न निर्देशों का पालन करें। पहले स्टार्ट बटन को दबाकर स्टार्ट मेन्यू को खोलें। तत्पश्चात माउस से ऑल प्रोग्राम पर चिन्हित करें। उसके बाद एक्सेसरीज पर क्लिक करें। यहाँ पर विभिन्न एक्सेसरीज की सूची होती है। संबंधित एक्सेसरीज पर क्लिक करें। पेंट का प्रयोग चित्रों को बनाने, परिवर्तित करने एवं फ़ोटो देखने के लिए होता है। आप पेंट का प्रयोग रिक्त पेंट क्षेत्र में चित्रकारी करने अथवा मौजूदा चित्र में चित्रकारी करने में कर सकते हैं। आप चित्र की प्रति लेकर किसी अन्य प्रलेख पर चिपका या पेस्ट कर सकते हैं।
हम पेंट का प्रयोग किस प्रकार करें?
पेंट का उपयोग करने के लिए सर्वप्रथम स्टार्ट बटन को दबा स्टार्ट मेन्यू को खोलें। तत्पश्चात माउस से ऑल प्रोग्राम पर चिन्हित करें। उसके बाद एक्सेसरीज पर क्लिक करें। यहाँ पर विभिन्न एक्सेसरीज की सूची होती है। एक्सेसरीज पर क्लिक करें और पेंट को चुनाव करें। तब पेंट विंडो दिखने लगेगा। आप देखेंगे कि पेंट विंडो चार भागों में विभाजित है। पेंट बटन, Quick access toolbar, drawing area एवं रिबन। पेंट बटन के साथ आप कई तरह के कार्य कर सकते हैं। पेंट बटन के विभिन्न विकल्प हैं। खोलें, ओपन, नया, न्यू, संरक्षित करें, सेव और छापें, print. Quick access toolbar अक्सर प्रयोग में लाए जाने वाले उपकरण जैसे सेव, रीडू और अंडू तुरंत उपलब्ध कराने में आपकी सहायता करता है। रिबन में दो टैब होती हैं, होम और व्यू। होम टैब उन उपकरणों को उपलब्ध कराता है जो चित्र बनाने अथवा उसे सुधारने में प्रयुक्त होते हैं। यह क्लिपबोर्ड, ब्रश, टूल, शेप और कलर आदि होते हैं। क्लिपबोर्ड में तीन विकल्प होते हैं, कट, कॉपी व पेस्ट। जिन विकल्पों का प्रयोग कर आप पेंट पर चुनी गई वस्तु को काट सकते हैं, प्रतिलिपि या प्रतिबिंब बना सकते हैं अथवा चिपका सकते हैं। यह विकल्प एक ही विषय को कई बार प्रयोग करने में आपकी सहायता करता है। प्रतिबिंब का चुनाव आपको उन विषयों को चुनने व संपादित करने में सहायता करता है जिनको आप चयनित करना चाहते हैं, काट छाट करना चाहते हैं, आकृति में परिवर्तन करना चाहते हैं अथवा घुमाना चाहते हैं। उपकरण टूल का चयन आपको विभिन्न उपकरण उपलब्ध कराता है जिससे आप आकृति बना व संपादित कर सकते हैं। यह उपकरण है पेंसिल, रंग भरना, लिखना, मिटाना, रंग उठाना और बड़ा करना। ब्रश में नीचे की ओर खुलने वाला एक मेन्यू होता है जिससे आप चित्र बनाने के लिए विभिन्न प्रकार के ब्रशों का चयन कर सकते हैं। आकृतियाँ विकल्प से आप अपने चित्र को विभिन्न आकृतियाँ दे सकते हैं। रंग विकल्प से आप अपने चित्र में विभिन्न रंग भर सकते हैं। प्रत्येक प्रश्न के लिए सही विकल्प चुनें। सही है, अच्छा प्रयास। सही है, अच्छा प्रयास। सही है, अच्छा प्रयास। सही नहीं है, कृपया पुनः प्रयास करें।
सही है, अच्छा प्रयास।
दीदी, तुमने यह भी कहा था कि माइक्रोसॉफ्ट विंडो के विपरीत यहाँ मुफ़्त ऑपरेटिंग सिस्टम भी उपलब्ध है। क्या तुम इसके बारे में और ज़्यादा जानती हो?
हाँ रोहन, लाइनक्स एक बहुत प्रसिद्ध मुक्त अथवा खुले स्रोत का ऑपरेटिंग सिस्टम है। यह सॉफ्टवेयर सबके लिए मुफ़्त है और इंटरनेट से डाउनलोड भी किया जा सकता है। चलो हम इस पर नज़र डालते हैं। लाइनक्स यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम एक बहुत ही जाना माना वर्जन है, जो लाइनस टोरवाल्ड्स द्वारा विकसित किया गया है। लाइनक्स माइक्रोसॉफ्ट विंडो जैसे दूसरे ऑपरेटिंग सिस्टम की तरह होता है। लाइनक्स की सबसे खास बात यह है कि ये बहुत ही गतिशील है। उपयोगकर्ता इस सॉफ्टवेयर को विकसित करने, संशोधन करने अथवा प्रसारित करने के लिए स्वतंत्र हैं। लाइनक्स को दो अलग तरीकों से प्राप्त किया जा सकता है, फ्री डाउनलोड अथवा वितरण का उपयोग कर। लाइनक्स दुनिया भर में करोड़ों उपयोगकर्ताओं द्वारा सफलतापूर्वक उपयोग किया जा रहा है। लाइनक्स के सभी आवश्यक भागों को इंटरनेट से बिल्कुल मुफ़्त डाउनलोड किया जा सकता है। लाइनक्स उपयोग करने का एक वैकल्पिक रास्ता है जो विभिन्न कंपनियों द्वारा पेश किया जा रहा है और जिसमें विविध प्रकार के एप्लीकेशन व इंस्टॉल करने वाले प्रोग्राम जुड़े हैं, जो लाइनक्स के अधिष्ठापन को आसान कर देते हैं। एक बहुत प्रसिद्ध लाइनक्स का वितरणकर्ता होता है जिसे अबंटू कहते हैं, जो कॉनिकल कंपनी द्वारा वितरित किया जाता है। अब हमें अबंटू के बारे में सीखना चाहिए। अबंटू एक स्वतंत्र, मुक्त सॉफ्टवेयर प्लेटफॉर्म है जो स्मार्टफ़ोन, टैबलेट और कंप्यूटर के द्वारा हर जगह चलाया जाता है। अबंटू में एक ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस या GUI होता है जो इसे विंडो अथवा एंड्रॉयड जैसे दूसरे प्रचलित ऑपरेटिंग की तरह बनाता है। अबंटू के वर्जन 12.10 डिफ़ॉल्ट डेस्कटॉप वातावरण के रूप में यूनिटी का उपयोग करता है। यूनिटी डेस्कटॉप पृष्ठभूमि और दो बार रखता है, जिसे मेन्यू बार और लॉन्चर कहते हैं। मेन्यू बार डेस्कटॉप के शीर्ष पर स्थित क्षैतिज पट्टी है। लॉन्चर एक खड़ी पट्टी है जो मेन्यू बार के बाईं तरफ़ होती है। मेन्यू बार में सामान्य कार्य शामिल होते हैं, जो अबंटू 12.10 में उपयोग होते हैं, जो आइकन्स मेन्यू बार के दाहिने तरफ़ होते हैं, उसे संकेतक क्षेत्र कहते हैं। कीबोर्ड सूचक आपके कीबोर्ड लेआउट चुनने और कीबोर्ड प्राथमिकताओं को बदलने की अनुमति देता है।
संदेश सूचक में सभी सोशल एप्लीकेशन को शामिल किया जाता है, जो तत्काल instant messenger client, email client, micro blogging application और दूसरे समान एप्लीकेशन को सम्मिलित रखता है। नेटवर्क सूचक आपको तारयुक्त अथवा तारमुक्त नेटवर्क को आसानी से जोड़ने और नेटवर्क कनेक्शन को प्रबंधित करने की अनुमति देता है। ध्वनि सूचक ध्वनि की मात्रा के रूप में अच्छी तरह से उपयोग अपने म्यूज़िक प्लेयर और ध्वनि सेटिंग्स समायोजित करने के लिए एक आसान तरीका प्रदान करता है। घड़ी सही समय प्रदर्शित करती है और कैलेंडर समय और तारीख सेटिंग्स का उपयोग करने के लिए आसान तरीका उपलब्ध कराता है। यूज़र मेन्यू आपको अलग-अलग उपयोगकर्ताओं और ऑनलाइन सामग्री और उपयोगकर्ता खातों के बीच परिवर्तन करने की अनुमति देता है। एक सत्र या सेशन सूचक सिस्टम सेटिंग का उपयोग करने, सॉफ्टवेयर अपडेट करने, प्रिंटर डिवाइस को लॉक करने के लिए सेशन विकल्प प्रदान करने, सेशन से लॉग आउट होने, कंप्यूटर को पुनः आरंभ करने या पूरी तरह से बंद करने के लिए आसान तरीका उपलब्ध कराता है। एप्लीकेशन मेन्यू एक प्रणाली है जहां किसी एप्लीकेशन में विभिन्न कार्य जैसे परिवर्तन करने, देखने आदि को निष्पादित किए जा सकते हैं। अन्य GUI वातावरण के विपरीत यूटिलिटी में आवेदन मेन मेन्यू बार के बाईं ओर स्थित है। एक विशिष्ट आवेदन को देखने के लिए आप सूचक का प्रयोग करके डेस्कटॉप के मेन्यू बार पर आवेदन आइकन के लिए माउस को स्थानांतरित कर सकते हैं। यह डेस्कटॉप के मेन्यू बार में खुद को ऊपर रखकर एप्लीकेशन को सक्षम करेगा, इसलिए इस एप्लीकेशन को देखा और इस्तेमाल किया जा सकता है। माउस को मेन्यू बार से दूर ले जाने पर डेस्कटॉप फिर से दिखाई देने लगता है। यूटिलिटी का वह फीचर जो एप्लीकेशन दिखाता है, एप्लीकेशन के मेन्यू केवल जब जरूरत होती है, जब ये नेटबुक और लैपटॉप उपयोगकर्ताओं के लिए फायदेमंद होता है और इसे अधिक मुक्त वर्क स्पेस प्रदान करता है। ऊर्ध्वाधर पट्टी के आइकन्स जो स्क्रीन के बाईं तरफ होते हैं, लॉन्चर कहलाते हैं। जब यह लॉन्चर चलाया जाता है तो यह सक्रिय आइकन्स के एप्लीकेशनों को आसान पहुंच प्रदान करता है। लॉन्चर में सबसे ऊपर पहला आइकन डैश कहलाता है, जो एक निर्णायक खोज व मूल तत्व है। एक एप्लीकेशन को लॉन्चर से रन करने अथवा पहले से रन हो रही एप्लीकेशन को प्रदर्शित करने के लिए एप्लीकेशन आइकन पर क्लिक करते हैं। फोरग्राउंड में एप्लीकेशन अपने आइकन के दाहिनी तरफ एक अकेले सफेद त्रिकोण के द्वारा संकेतित किया जाता है। लॉन्चर के द्वारा एप्लीकेशन जोड़ना और हटाना।
एक एप्लीकेशन को जोड़ने के लिए लॉन्चर के एप्लीकेशन आइकन पर दाहिने क्लिक करके और लॉन्चर के लॉक का चयन करके एप्लीकेशन को रन करें। लॉन्चर से एक एप्लीकेशन को हटाने के लिए पहले एप्लीकेशन आइकन पर दाहिने क्लिक करें, फिर अनलॉक से लॉन्चर का चयन करें। डैश एक औज़ार है जिसकी मदद से आप कंप्यूटर पर एप्लीकेशन व फाइलों का तेज़ी से पता लगा सकते हैं व उन तक पहुँच सकते हैं। डैश का पता लगाने के लिए लॉन्चर के सबसे ऊपर वाले आइकॉन जिस पर अबंटू का प्रतीक चिन्ह बना हो पर क्लिक करें। डैश आइकन का चयन करने पर एक और विंडो खुलेगी, जिसमें सबसे ऊपर सर्च बार के साथ ही हाल में इस्तेमाल की गई एप्लीकेशन, फ़ाइल और डाउनलोड का संग्रह भी होगा। डैश आपको स्थानीय स्तर व सुदूर की सूचनाएँ खोजने की अनुमति देता है। डैश की मुख्य विशेषताएँ। डैश की दो मुख्य विशेषताएँ हैं, फाइलें व फोल्डर ढूंढना और एप्लीकेशन को ढूंढना। वर्कस्पेस आपको एप्लीकेशन को एक समूह में करने की अनुमति है जो अव्यवस्था को कम करता है और डेस्कटॉप नेविगेशन में सुधार लाता है। मूलभूत रूप से अबंटू में चार वर्कस्पेस होते हैं। एक वर्कस्पेस से दूसरे वर्कस्पेस पर जाने के लिए लॉन्चर पर वर्कस्पेस स्विचर पर क्लिक करें। यह एप्लीकेशन आपको एक वर्कस्पेस से दूसरे वर्कस्पेस पर जाने की अनुमति देता है। विंडोज़ को बंद करना, अधिकतम करना, न्यूनतम करना व बहाल करना। न्यूनतम बटन विंडो को वर्तमान में दिखाई पड़ने वाली स्क्रीन से हटाकर उसे लॉन्चर में रखा देता है। अधिकतम बटन एप्लीकेशन को विंडोज़ की पूरी स्क्रीन पर फैला देता है। विंडोज़ को बंद करने के लिए विंडो के ऊपर बाएँ कोने पर दिए हुए क्रॉस बटन पर क्लिक करें। विंडो को वर्कस्पेस पर इधर-उधर ले जाने या हटाने के लिए माउस के पॉइंट को विंडो के टाइटल बार पर ले जाएँ और माउस के बाएँ बटन से क्लिक करें तथा बाएँ बटन को दबाए रखते हुए विंडो को खींचें। विंडो का आकार बदलने के लिए माउस पॉइंटर को विंडो सिरे पर या कोने पर ऐसे रखें कि माउस पॉइंटर दो तरफा तीर में परिवर्तित हो जाएगा, जिसे रीसाइज आइकॉन कहते हैं। माउस के बाएँ बटन से क्लिक करें तथा बाएँ बटन को दबाए रखते हुए विंडो को खींचें। कंप्यूटर पर फ़ाइल का पता लगाने के दो तरीके हैं। सीधे लॉन्चर के डैश के माध्यम से जिस फोल्डर में फ़ाइल रखी गई हो का पता लगाकर उस तक पहुंचना, या सामान्यतः उपयोग में लाए जाने वाले फोल्डरों व हाल में ही प्रयुक्त फाइलों में फ़ाइल व फोल्डर टूल का प्रयोग करना।
गो मेन्यू सामान्यतः प्रयोग में आने वाली फोल्डरों की सूची होती है। गो में जाने के लिए अपने माउस को बार पर सबसे ऊपर ले जाएँ और गो को चुनें। तब इस मेन्यू कंप्यूटर पर क्लिक करके अपने कंप्यूटर की फाइलें खोजें। यदि आप होम नेटवर्क स्थापित करते हैं तो आपको साझा की गई फ़ाइल या फोल्डरों के लिए मेन्यू में आइटम मिल जाएगा। होम फोल्डर का प्रयोग व्यक्तिगत फाइलों को संग्रहित करने के लिए किया जाता है। यह उपयोगकर्ता के लॉगिन नाम से मेल खाता है। इसमें बहुत सारे वे फोल्डर होते हैं जो इंस्टॉलेशन के दौरान अपने आप बन जाते हैं। इसमें डेस्कटॉप दस्तावेज़, डाउनलोड, म्यूज़िक, संगीत, चित्र, पब्लिक, टेम्पलेट्स और वीडियो शामिल हैं। नॉटिलस फ़ाइल मैनेजर जैसे विंडो के पास फ़ाइल व फोल्डरों को खोजने के लिए विंडो एक्सप्लोरर होता है, उसी प्रकार उबंटू फ़ाइल व फोल्डरों को खोजने के लिए डिफ़ॉल्ट रूप से नॉटिलस फ़ाइल मैनेजर का प्रयोग करता है।
दीदी, नॉटिलस फ़ाइल मैनेजर कहाँ है?
Nautilus file manager window desktop पर एक फोल्डर पर डबल क्लिक करो, नॉटिलस फ़ाइल मैनेजर विंडो खुल जाएगी। डिफ़ॉल्ट विंडो में निम्न विशेषताएँ होती हैं। Menu bar, title bar, tool bar, बायां पैन व दायां पैन। नॉटिलस नेविगेट करने के निम्न पद हैं। फोल्डरों के बीच नेविगेट करने के लिए नॉटिलस फ़ाइल मैनेजर के बाएँ पैन में पुस्तक चिन्हों का प्रयोग करें। वापस जाने के लिए पाथ बार में फोल्डर के नाम पर क्लिक करें। एक दिखने वाले फोल्डर पर डबल क्लिक आपकी उसे नेविगेट करने में सहायता करेगा। नॉटिलस के साथ फ़ाइल को खोलने के लिए उसके आइकन पर डबल क्लिक करें अथवा आइकन पर दायां क्लिक करें और ओपन विथ के विकल्पों में एक को चुनें। नॉटिलस में एक नया फोल्डर बनाने व सेव करने के लिए पहले फ़ाइल पर क्लिक करें और फिर क्रिएट न्यू फोल्डर पर क्लिक करें। उसके बाद बनने वाले डिफ़ॉल्ट फोल्डर का नाम अनटाइटल्ड फोल्डर को इच्छानुसार नाम दें। यह नॉटिलस में सुरक्षित हो जाएगा। फ़ाइल या फोल्डर को कॉपी करने या प्रतिलिपि बनाने के स्टेप्स हैं। पहले एडिट पर क्लिक करें, फिर आइटम पर क्लिक करें अथवा राइट क्लिक करें और पॉपअप मेन्यू से कॉपी चुनें। अब आप कॉपी की गई फ़ाइल को इच्छित स्थान पर पेस्ट करें। कई नॉटिलस विंडोज़ का प्रयोग करना। आप निम्न प्रकार से कई नॉटिलस विंडो भी खोल सकते हैं। पहले फ़ाइल बनाएँ, तब न्यू विंडो पर क्लिक करें। यह नई विंडो खोलेगा और आपको फाइलों या फोल्डरों को दो स्थानों से ड्रैग करने की अनुमति देगा।
नया टैब खोलने के लिए पहले फ़ाइल पर क्लिक करें, फिर न्यू टैब। फ़ाइल की ब्राउजिंग के लिए प्रयोग किए जाने वाले स्थान के ऊपर दो टैब युक्त एक नई पंक्ति खुलेगी। दूसरा पैन खोलने के लिए व्यू पर क्लिक करें, फिर एक्स्ट्रा पैन पर। यह आपको टैब या विंडो के मध्य स्विच किए बिना ही दो स्थानों पर एक साथ देखने की सुविधा देता है। आप नॉटिलस या डैश का प्रयोग कर फ़ाइल या फोल्डर को खोज सकते हैं। पहले नॉटिलस में गो सर्च फॉर फ़ाइल पर क्लिक करें या कंट्रोल के साथ F दबाएँ। फिर जो खोजना चाहते हो उसे टाइप करें। डैश में सबसे ऊपर सर्च बार में आप केवल खोज का टर्म टाइप करें। अबंटू में लिब्रे ऑफ़िस सबसे अधिक लोकप्रिय सुइट है, जो डिफ़ॉल्ट रूप से स्थापित होता है। यह भी वैसी ही कार्यप्रणाली उपलब्ध कराता है जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, एक्सेल, पावरपॉइंट, सिर्फ़ इसके कि यह एक मुक्त स्वतंत्र सॉफ्टवेयर है। इन सभी एप्लीकेशनों तक लॉन्चर के द्वारा पहुँचा जा सकता है। इसमें निम्न घटक शामिल हैं, जो दूसरे ऑपरेटिंग सिस्टम में अलग अलग नामों से पाए जाते हैं। Writer, word processor, Calc, spreadsheet, Impress, presentation, Draw, drawing sheet, Base, database, math, equation editor. क्या मुक्त स्वतंत्र सॉफ्टवेयर के विषय में सीखना मज़ेदार नहीं था? चलो अब हम लोग मज़ेदार गतिविधि में भाग लेंगे। प्रत्येक प्रश्न के लिए सही विकल्प चुनें। सही है, अच्छा प्रयास। सही है, अच्छा प्रयास। सही नहीं है, कृपया पुनः प्रयास करें। सही है, अच्छा प्रयास। सही है, अच्छा प्रयास।
दीदी, क्या मोबाइल फ़ोन व टैबलेट भी कंप्यूटर की तरह ऑपरेटिंग सिस्टम रखते हैं?
हाँ रोहन, आजकल मोबाइल फ़ोन व टैबलेट भी पर्सनल कंप्यूटर के ऑपरेटिंग सिस्टम की खूबियाँ रखते हैं। साथ ही साथ अन्य खूबियाँ जैसे touch screen, cellular, Bluetooth, WiFi, GPS mobile, navigation camera, video camera, speech recognition, आवाज़ रिकॉर्डर, म्यूज़िक प्लेयर व अन्य विशेषताएँ।
अधिकांश मोबाइल फोनों में एंड्रॉयड, विंडोज़ अथवा सिम्बियन ऑपरेटिंग सिस्टम होता है।
ओह, मैं मोबाइल फोनों के विषय में और बहुत कुछ जानना चाहता हूँ। क्या आप मुझे सिखा सकती हैं?
हाँ बिल्कुल। चलो यहाँ से शुरू करते हैं कि एक मोबाइल फ़ोन में विभिन्न सुविधाओं का प्रयोग कैसे करते हैं। सबसे पहले यह सीखते हैं कि मोबाइल फ़ोन से कॉल कैसे करते हैं। कॉल करने के लिए कीपैड पर फ़ोन नंबर टाइप करें। यदि आपके पास स्मार्टफ़ोन है तो होम स्क्रीन पर फ़ोन आइकन पर जाएँ और उस पर टैप दें। आप स्क्रीन पर नंबर पैड देखेंगे। जिस नंबर पर आप बात करना चाहते हैं, उसे टाइप करें। उसके बाद बाईं तरफ़ हरा बटन अथवा उत्तर बटन दबाएँ। स्मार्टफ़ोन होने पर हरे बटन पर टैप दें। स्क्रीन दर्शाएगी कि नंबर डायल हो रहा है, कि कनेक्ट हो रहा है। इस तरह आप कॉल कर सकते हैं। कॉल समाप्त करने के लिए लाल बटन दबाएँ अथवा लाल बटन पर टैप दें। अब हम सीखते हैं कि कॉल का उत्तर कैसे दें अथवा निरस्त कैसे करें। जब आपके फ़ोन की घंटी बजे तो उत्तर देने के लिए हरा बटन दबाएँ। स्मार्टफ़ोन होने पर बाएँ से दाएँ स्वाइप करें। कॉल निरस्त करने के लिए लाल बटन दबाएँ। स्मार्टफ़ोन होने पर दाएँ से बाएँ स्वाइप करें।
हम पिछले मिलाए गए नंबर पर कॉल कैसे कर सकते हैं?
आसान है, पहले होम स्क्रीन पर बाईं तरफ़ के हरे बटन को दबाएँ। यह सभी डायल किए गए, प्राप्त किए गए व छूटे नंबरों की सूची दिखाएगा। स्मार्टफ़ोन होने पर फ़ोन आइकन पर टैप दें। यह सभी डायल किए गए, प्राप्त किए गए व छूटे नंबरों की सूची दिखाएगा। उसके पश्चात नंबर चुनें और हरा बटन दबाएँ। इसी तरह स्मार्टफ़ोन होने पर नंबर पर टैप दें। नंबर की डायल होने लगेगा। आप कॉल इतिहास इस तरह देख सकते हैं। पहले स्टैंड बाय मोड में मेन्यू दबाएँ। स्मार्टफ़ोन होने पर फ़ोन आइकन पर टैप दें। तब कॉल रजिस्टर या कॉल इतिहास या कॉल लॉग चुनें। उसके बाद यह प्राप्त कॉल, छूटी कॉल, डायल की गई कॉल के तीन टैब दिखाएगा। फिर जिस टैब को आप देखना चाहते हैं, उस पर क्लिक करें। यह आपको कॉलों की सूची, समय व तिथि के साथ दिखाएगा। स्मार्टफ़ोन होने पर सभी कॉलें एक ही सूची में दिखेंगी। हरा तीर प्राप्त कॉलें, नीला तीर डायल की गई कॉलें व लाल तीर छूटी कॉलें दर्शाता है। आप नंबर पर कॉल कर सकते हैं। नंबर को संपर्क बुक में सुरक्षित कर सकते हैं या उस पर संदेश भेज सकते हैं। फ़ोन में ध्वनि का स्तर को निम्न रूप से अनुकूल करते हैं।
सबसे पहले फ़ोन की मुख्य स्क्रीन में मेन्यू बटन दबाएँ, फिर विकल्प मेन्यू में सेटिंग पर क्लिक करें। उसके बाद सेटिंग मेन्यू में साउंड या ऑडियो विकल्प चुनें। उसके बाद साउंड मेन्यू में वॉल्यूम विकल्प ढूंढें। रिंगर या रिंगटोन में वॉल्यूम कंट्रोल पाए जाते हैं। अंत में स्पीकर विकल्प पर चुनें व कीपैड को ऊपर नीचे कर वॉल्यूम लेवल सेट करें। आपके स्मार्टफ़ोन में आवाज़ नियंत्रित करने वाले बटन बाहर होते हैं। मात्र इधर उधर दबाकर आवाज़ की प्रबलता नियंत्रित की जाती है।
मैं अपने मित्र का फ़ोन नंबर व अमित का नाम शामिल करना चाहता हूँ। मैं कैसे कर सकता हूँ?
आप नया संपर्क ऐसे जोड़ सकते हैं। जब फ़ोन स्टैंड बाय मोड में हो तो मेन्यू दबाएँ। स्मार्टफ़ोन होने पर फ़ोन आइकॉन पर टैप दें। तब मेन्यू विकल्प में अपने फ़ोन की फ़ोन बुक पर जाएँ। यह होम स्क्रीन पर फ़ोन के एक चित्र अथवा शब्द फ़ोन, फ़ोन बुक या संपर्क से दिखाई गई होगी। अब उपलब्ध विकल्पों में न्यू कॉन्टैक्ट का चयन करें। पहले जिस संपर्क को आप जोड़ना चाहते हैं, उसका नंबर एरिया कोड स्क्रीन पर दिखने वाले फॉर्म पर भरें। स्मार्टफ़ोन में नंबर पैड व अंक टाइप करें। ऐड टू कॉन्टैक्ट पर टैप दें और तब क्रिएट न्यू कॉन्टैक्ट पर। और तब फॉर्म में उपयुक्त स्थानों पर अपने मित्र का पहला व अंतिम नाम लिखें। तब उसे संरक्षित करने के लिए सेव या ऐड टू कॉन्टैक्ट दबाएँ। टैप देना सुनिश्चित करें। अब नया संपर्क अपने मोबाइल में जुड़ जाएगा। फ़ोन में पहले से ही संरक्षित संपर्क के विवरण में एडिट करने के लिए संपर्क का नाम चुनें। एडिट का चयन करें, टैप दें, सही विवरण टाइप करें और फिर सेव का चयन करें, टैप दें। अब मैं आपको सिखाती हूँ कि संदेश कैसे भेजते हैं। पहले स्टैंड बाय मोड में मेन्यू दबाएँ, तब संदेश सेवा, फिर लिखित संदेश, फिर संदेश बनाएँ का चयन करें। एक स्मार्टफ़ोन में होम स्क्रीन पर मैसेजिंग आइकन ढूंढें, उस पर टैप दें। आप देखेंगे कि संदेशों की सूची खुलेगी। संदेश बनाएँ, संदेश लिखें को चुनें। स्मार्टफ़ोन में राइट मैसेज आइकॉन पर टैप करें। टेक्स्ट बॉक्स में संदेश लिखें। चित्र या कुछ अन्य जोड़ने के लिए विकल्प का चयन करें। फिर इंसर्ट ऑब्जेक्ट दबाएँ। स्क्रॉल कर नीचे वांछित पिक्चर या ऑब्जेक्ट आएँ। व्यू फिर इंसर्ट दबाएँ। नियत स्थान पर प्राप्तकर्ता का नंबर लिखें अथवा यदि आप सुरक्षित किए हुए किसी संपर्क को संदेश भेजना चाहते हैं तो फ़ोन बुक पर क्लिक करें। संपर्क का चयन कर ओके पर क्लिक करें।
स्मार्टफ़ोन में प्राप्तकर्ता के नाम के कुछ अक्षर टू कॉलम में लिखें। आप देखेंगे कि कॉन्टैक्ट बुक से नामों की सूची प्रकट होगी। वांछित नाम पर टैप दें। भेजने के लिए भेजें पर क्लिक करें या टैप दें। प्राप्तकर्ता को मैसेज भेज दिया जाएगा। मुख्य सूची पर वापस आने के लिए समाप्त या निरस्त पर क्लिक करें। टैप दें। आप अपना संदेश ऐसे पढ़ सकते हैं। जब आपको संदेश प्राप्त होता है तो आप होम स्क्रीन में सबसे ऊपर लिफाफे का निशान का आइकन देखेंगे। आप स्क्रीन पर एक बॉक्स में एक मैसेज रिसीव्ड लिखा हुआ देखेंगे। नए संदेश को देखने के लिए शो दबाएँ। संदेश पढ़ें।
दीदी, क्या हम मोबाइल फ़ोन के द्वारा इंटरनेट का प्रयोग कर सकते हैं?
बिल्कुल रोहन, तुम कर सकते हो।
यह तो बहुत अच्छा है। मोबाइल फ़ोन द्वारा इंटरनेट का प्रयोग करने के लिए हमें क्या चाहिए होगा?
मोबाइल फ़ोन द्वारा इंटरनेट का प्रयोग करने के लिए आपको चाहिए होगा एक मोबाइल फ़ोन जो इंटरनेट एक्सेस या उपयोग को समर्थित करता हो। एक मोबाइल फ़ोन सेवा जो डेटा संचरण का समर्थन करती हो, जैसे 2G, 3G और वाईफाई। फ़ोन द्वारा इंटरनेट तक पहुँचने के लिए डेटा सेटिंग के साथ मोबाइल सर्विस प्रोवाइडर से एक खाता। बहुत सारे mobile phone data account setting के साथ ही आते हैं। यदि आपका नहीं है तो आपको सेवा प्रदाता के ग्राहक सेवा केंद्र से बात करनी चाहिए। आप अपने स्मार्टफ़ोन पर मोबाइल इंटरनेट सेवा इस तरह स्थापित कर सकते हैं। पहले अपने स्मार्टफ़ोन के सेटिंग मेन्यू पर नेविगेट करें। स्मार्टफोनों में यह ऐप्स मेन्यू के सेटिंग आइकॉन के माध्यम से या कभी-कभी नोटिफिकेशन बार के माध्यम से किया जा सकता है। सेटिंग मेन्यू में आपको वायरलेस व नेटवर्क सेटिंग्स खोजनी होगी। ज़्यादातर उपकरणों में मोर या मोर सेटिंग्स बटन जो भी उपलब्ध हो, उस पर क्लिक करें। जब वायरलेस और नेटवर्क सेटिंग हो जाती है तो आप इंटरनेट वाईफाई या मोबाइल नेटवर्क के माध्यम से जोड़ सकते हैं। वाईफाई से जुड़ने के लिए निम्न पदों का अनुसरण करें। पहले सेटिंग विकल्प से अथवा नोटिफिकेशन मेन्यू में वाईफाई बटन को क्लिक करके वाईफाई विकल्प को चालू करें। तब आपको उपलब्ध इंटरनेट नेटवर्कों की सूची दिखाई देगी। यदि आपने वाईफाई नेटवर्क पहले से ही सेव कर रखा है तो यह ऑटोमेटिक ही जुड़ जाएगा। अन्यथा आपको वाईफाई नेटवर्क जिसे आप जोड़ना चाहते हैं चुनना होगा। यदि पासवर्ड की आवश्यकता हो तो उसे इंटर करें और कनेक्ट पर क्लिक करें। इंटरनेट का उपयोग करने के लिए इंटरनेट ब्राउज़र का उपयोग करें।
इंटरनेट के लिए मोबाइल नेटवर्क जोड़ना। पहले वायरलेस व नेटवर्क विकल्प में अधिक सेटिंग या मोर सेटिंग विकल्प पर जाएँ। तब मोबाइल नेटवर्क पर क्लिक करें। वहाँ आपको मोबाइल डाटा चेकबॉक्स को चेक करना होगा। अब इंटरनेट तक पहुँचने के लिए इंटरनेट ब्राउज़र का उपयोग करें। कीपैड आधारित फोनों में भी हर कोई बड़ी आसानी से इंटरनेट का उपयोग कर सकता है। पहले मेन्यू में जाएँ, फिर इंटरनेट चुनें। तब या तो होम पेज का चयन करें, अन्यथा होम स्क्रीन में शून्य को कुछ क्षण के लिए दबाकर रखें। उसके पश्चात वेब एड्रेस एंटर करें और गो टू एड्रेस का चयन करें। तब एड्रेस एंटर करें और ठीक है का चयन करें। वेब खोजने के लिए यदि आप पहली बार सर्च कर रहे हों तो सर्च का चयन करें और खोजे जाने वाले विषय को दर्ज करें और सर्च का चयन करें।
मेरे मोबाइल में रेडियो है, मैं उसे कैसे सुन सकता हूँ?
रेडियो सुनने के लिए पहले स्टैंड बाय मोड में मेन्यू दबाएँ, तब मीडिया और फिर रेडियो पर जाएँ। स्मार्टफ़ोन होने पर मेन्यू में रेडियो आइकॉन पर टैप दें, फिर फ़ोन को संगत हेडसेट से जोड़ें। यह एक एंटीना की तरह कार्य करता है। उसके बाद ऑटोमेटिक अथवा मैनुअल ट्यूनिंग विकल्प का चयन करके जो रेडियो चैनल आप सुनना चाहते हैं का चयन करें। चैनल सेव करें का विकल्प चुन चैनल सुरक्षित करें। तब ऊपर नीचे स्क्रॉल कर वॉल्यूम सेट करें। रेडियो बंद करने के लिए विकल्प फिर बंद करें का चयन करें। टैप दें। मुझे यह भी बताने दें कि मोबाइल फ़ोन पर गाना कैसे बजाते हैं। पहले स्टैंड बाय मोड में मेन्यू दबाएँ। तब फ़ोन में उपलब्ध एप्लीकेशन को देखने के लिए मल्टीमीडिया मेन्यू खोलें। म्यूज़िक एप्लीकेशन मीडिया या गैलरी के रूप में दर्शाया गया हो सकता है। तब म्यूज़िक या साउंड का चयन करें। स्मार्टफ़ोन होने पर मेन्यू में रेडियो आइकॉन पर टैप दें। अपने मीडिया प्लेयर पर उपलब्ध गाने ब्राउज करें व उनमें से अपनी डिवाइस पर बजाने के लिए एक का चयन कर बजाएँ। गाना बजना रोकने अथवा उसे पुनः बजने देने के लिए प्ले, पॉज प्ले को दबाएँ, टैप दें। एक ही बटन प्ले और पॉज के लिए कार्य करता है। म्यूज़िक प्लेयर से निकलने के लिए बाईं तरफ़ के लाल बटन को दबाएँ। स्मार्टफ़ोन में पॉज बटन टैप दें। आपको अपने फ़ोन पर गाने स्टोर करने के लिए मेमोरी कार्ड की आवश्यकता होगी। अब यहाँ कुछ तरीके हैं कि मोबाइल फ़ोन से फ़ोटो कैसे लें। पहले स्टैंड बाय मोड में मेन्यू दबाएँ, तब मीडिया चुनें और फिर कैमरा चुनें। स्मार्टफ़ोन होने पर कैमरा आइकॉन ढूंढकर उस पर टैप दें। तब डिस्प्ले स्क्रीन को व्यू फाउंडर की तरह प्रयोग करें। ऊपर नीचे खिसकाकर जूम इन और जूम आउट कर सकते हैं।
स्मार्टफ़ोन में अपनी उंगलियों की चुटकी को फैलाकर अथवा सिकोड़कर स्क्रीन को फैलाकर डिस्प्ले का आकार बड़ा व छोटा कर सकते हैं। फ़ोटो लेने के लिए सिलेक्ट या हाँ बटन का चयन करें। स्मार्टफ़ोन में कैमरा आइकॉन ढूंढकर उस पर टैप कर फ़ोटो खींचें। सेव बटन को दबाकर फ़ोटो सेव करें। स्मार्टफ़ोन में फ़ोटो एल्बम या गैलरी में स्वयं ही सेव हो जाती है। यह कुछ तरीके हैं जिससे वीडियो रिकॉर्ड किया जा सकता है। मेन्यू में जाकर फ़ोटो और फिर वीडियो कैमरे का चयन करें। स्मार्टफ़ोन होने पर कैमरा आइकॉन पर टैप दें। तब स्क्रीन के प्रदर्शन को व्यू फाउंडर की तरह प्रयोग करें। जूम इन और जूम आउट करने के लिए ऊपर नीचे स्क्रॉल करें। स्मार्टफ़ोन में अपनी उंगलियों की चुटकी को फैलाकर अथवा सिकोड़कर से स्क्रीन पर प्रदर्शन क्षेत्र का आकार बदल सकते हैं। रिकॉर्डिंग चालू करने के लिए रिकॉर्ड को चुनें। स्मार्टफ़ोन में होने पर स्क्रीन पर मौजूद छोटे लाल आइकॉन पर टैप दें। रिकॉर्डिंग को रोकने के लिए स्टॉप दबाएँ। स्मार्टफ़ोन में होने पर लाल आइकॉन पर फिर से टैप दें। संरक्षित करें, बटन को दबाकर फ़ोटो सुरक्षित करें। स्मार्टफ़ोन में फ़ोटो, एल्बम या गैलरी में स्वयं ही संरक्षित हो जाती है। मोबाइल फ़ोन व स्मार्टफ़ोन तीव्र गणना के लिए उपयोगी हैं।
यह कैसे संभव है?
कैलकुलेटर के द्वारा कैलकुलेटर प्रयोग करने के तरीके हैं। पहले स्टैंड बाय मोड में मेन्यू दबाएँ, तब ऑर्गेनाइजर और फिर कैलकुलेटर का चयन करें। स्मार्टफ़ोन होने पर में कैलकुलेटर आइकॉन मेन्यू में ढूंढें और उस पर टैप दें। फ़ोन के नंबर पैड का प्रयोग कर नंबर लिखें। फिर जोड़ने, घटाने, गुणा करने व भाग फ़ंक्शन का चयन करें। फिर दूसरा अंक लिखें। उत्तर जानने के लिए बराबर का चिन्ह दबाएँ या टैप दें।
धन्यवाद दीदी, आपके कारण मुझे मोबाइल फोनों के बारे में इतनी जानकारी प्राप्त हुई। मुझे टैबलेट में भी दिलचस्पी है। कि आप उनके बारे में जानती हैं?
हाँ बिल्कुल रोहन, चलो हम टैबलेट के बारे में जानते हैं। टैबलेट कंप्यूटर के छोटे, हल्के और अधिक प्रबंधनीय रूप हैं। वे तार रहित व ले जाने योग्य यंत्र हैं, जिनमें सूचनाओं तक पहुँचने के लिए अथवा प्रोसेस करने के लिए स्पर्श इनपुट की तरह प्रयोग होता है। टैबलेट में वह ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं जो ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस GUI उपलब्ध कराते हैं और एप्लीकेशनों को चला सकते हैं। टैबलेट के सुप्रसिद्ध ऑपरेटिंग सिस्टम हैं एंड्रॉयड, विंडोज़ व iOS। Tablet मुख्यतः दो भागों में बांटे जा सकते हैं, फ़ोन सुविधा के साथ तथा कॉल सुविधा के बिना। टैबलेट जो कॉल सुविधा के साथ होता है, उसमें सिम कार्ड के लिए खांचा बना होता है। आपको कॉल करने के लिए, प्राप्त करने के लिए तथा संदेश भेजने व प्राप्त करने के लिए एक सिम कार्ड तथा किसी मोबाइल नेटवर्क का कनेक्शन की आवश्यकता होगी।
टैबलेट जिसमें कॉल सुविधा नहीं होती है, उसमें सिम कार्ड के लिए स्लॉट नहीं होगा, लेकिन उसमें अन्य सभी विशेषताएँ समान होती हैं। तब भी आप इंटरनेट के प्रयोग से कॉल करने में समर्थ होंगे। चलो अब हम टैबलेट की कुछ विशेषताओं के बारे में जानते हैं। अधिकतर टैबलेट निम्न उद्देश्यों के लिए प्रयोग होते हैं। कॉल करने के लिए, कॉल प्राप्त करने के लिए, संदेश भेजने व प्राप्त करने के लिए, गाने सुनने के लिए, फ़ोटो खींचने व वीडियो बनाने के लिए, वीडियो देखने के लिए, ई पुस्तकें पढ़ने के लिए, इंटरनेट चलाने के लिए, ईमेल भेजने व प्राप्त करने के लिए, म्यूज़िक फ़ोटो व वीडियो अन्य से साझा करने के लिए। निम्न तरीके से टैबलेट पर म्यूज़िक सुना जा सकता है। सर्वप्रथम एप्लीकेशन मेन्यू पर जाएँ, तब म्यूज़िक पर टैप देकर पार्श्व या बैकग्राउंड संगीत इंटरफेस को एंटर करें। अब आपको म्यूज़िक फ़ाइल सूची को हाल ही में एल्बम कलाकार, गीत, प्लेलिस्ट या शैलियों में उचित विकल्प का चयन करके वर्गीकृत कर सकते हैं। फिर गानों को एक सेकंड के लिए दबाएँ, टैप दें जिससे विकल्प मेन्यू प्रकट हो जाएगी। इसके बाद आप play, add to playlist, shop for artist, delete या सर्च विकल्पों में से किसी एक का चयन कर सकते हैं। तब प्ले पर टैप देकर पार्श्व संगीत इंटरफेस को एंटर करें और फिर बजाने के लिए गानों पर टैप दें। निम्न तरीके से टैबलेट में फ़ोटो खींची जा सकती है। सर्वप्रथम एप्लीकेशन मेन्यू पर जाएँ और कैमरा आइकॉन पर टैप देकर कैमरा इंटरफेस को एंटर करें। तब फ़ोटो मोड चुनने इच्छित फ़ोटो मोड पर टैप दें। कैमरे को विषय की ओर केंद्रित करें। ऑटो फोकस को सक्रिय करने के लिए स्क्रीन पर किसी स्थान को छुएँ और दबाए रखें। फ़ोटो लेने के लिए उंगली उठाएँ। टैबलेट से वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए सर्वप्रथम एप्लीकेशन मेन्यू पर जाएँ और कैमरा आइकॉन पर टैप देकर कैमरा इंटरफेस को एंटर करें। तब वीडियो मोड चुनने के लिए फ़ोटो मोड में पसंद किए हुए आइकॉन पर टैप दें। कैमरे को विषय की ओर केंद्रित करें। टैप देकर रिकॉर्डिंग शुरू करें। रिकॉर्डिंग बंद करने के लिए टैप दें। फ़ोटो व रिकॉर्ड किए गए वीडियो मिटाने के स्टेप्स हैं। जिस फ़ोटो या वीडियो को आप मिटाना चाहते हैं, इसे खोजें। ट्रैश आइकॉन दिखाई दिए जाने के लिए स्क्रीन पर टैप दें। फ़ोटो या वीडियो को मिटाने के लिए इस पर टैप दें। आप फ़ोटो और वीडियो इस तरह देख सकते हैं। पहले एल्बम ढूंढकर उस पर टैप दें। फिर जिस फ़ोटो या वीडियो को देखना चाहते हैं उस पर टैप दें। आगे की फ़ोटो देखने के लिए बाईं ओर धकेलें तथा पीछे की फ़ोटो या वीडियो देखने के लिए दाईं ओर धकेलें।
वीडियो देखने के लिए निम्न का अनुसरण करें। मेन्यू से पिक्चर अथवा एल्बम टैब खोलें। अब ग्रिड व्यू अथवा लिस्ट व्यू का प्रयोग कर जिस वीडियो को आप देखना चाहते हैं उसे खोलें। जिस वीडियो को आप देखना चाहते हैं उस पर टैप दें। यदि प्लेबैक नियंत्रण प्रदर्शित नहीं हो रहे हैं तो उन्हें देखने के लिए स्क्रीन पर टैप दें। वीडियो रोकने के निम्न पद हैं। जब वीडियो चल रहा हो तो प्लेबैक नियंत्रण देखने के लिए स्क्रीन पर टैप दें। उसके बाद वीडियो को रोकने या चलाने के लिए पॉज या रीस्टार्ट पर टैप दें। वीडियो पीछे करना अथवा तेज़ी से आगे बढ़ाने के पद हैं। जब वीडियो चलने के दौरान प्लेबैक नियंत्रण देखने के लिए स्क्रीन पर टैप दें। इसके बाद वीडियो को तेज़ी से आगे ले जाने के लिए प्रोग्रेस बार मार्कर को दाईं ओर और पीछे ले जाने के लिए बाईं ओर खींचें। टैबलेट में ई बुक पढ़ने के लिए पहले टैबलेट में इंस्टॉल किए हुए डिफ़ॉल्ट बुक रीडर पर जाएँ। फिर बुक रीडर आइकॉन पर टैप दें। उसके बाद पूर्व स्थापित किताबों में से जो किताब पढ़नी हो उसका चयन करें। फिर किताब पढ़ना प्रारंभ करने के लिए बुक्स आइकॉन पर टैप दें।
मैंने सुना है कि आप टैबलेट से ईमेल भेज व प्राप्त कर सकते हैं।
हाँ रोहन, टैबलेट पर इंस्टॉल किए हुए विशिष्ट एप्लीकेशनों का प्रयोग करके लगभग सभी पॉपअप या IMAP ईमेल पतों का उपयोग ईमेल भेजने व प्राप्त करने के लिए कर सकते हैं। चलिए हम आपको टैबलेट में ईमेल लिखने के तरीकों के बारे में बताते हैं। मेन्यू में इंटरनेट ब्राउज़र आइकॉन पर क्लिक करें, फिर ईमेल आइकॉन पर क्लिक करें। एक विंडो खुलेगी जिसके शीर्ष पर एक क्षैतिज बार होगा। जिस ईमेल सर्विस प्रदाता का उपयोग करना चाहते हो, उसका यूआरएल एंटर करें। उदाहरण के लिए www.gmail.com। अब दिए गए स्थान पर यूज़र नेम व पासवर्ड डालें व साइन इन पर टैप दें। यहाँ इस पृष्ठ पर कंपोज या राइट न्यू पर टैप दें। नई विंडो में सेवा में के क्षेत्र में प्राप्तकर्ता का ईमेल आईडी एंटर करें। विषय के क्षेत्र में विषय एंटर करें। बीच के खाली स्थान में संदेश एंटर करें। तत्पश्चात सेंड आइकॉन पर टैप दें। प्राप्त ईमेल को पढ़ने के लिए पहले जब आपको कोई ईमेल प्राप्त होगी तो स्क्रीन पर सबसे ऊपर एक लिफाफा बनकर आएगा। आइकॉन को देखने के लिए स्क्रीन को नीचे खिसकाएँ। यथाक्रम मेन्यू में ईमेल भेजने वाले के आइकन पर जाएँ। अब आइकॉन पर टैप दें। स्क्रीन पर आपका मेल इनबॉक्स खुल जाएगा। ईमेल पर टैप दें और उसे पढ़ें।
हम किसी फ़ाइल को टैबलेट पर कैसे ढूंढते हैं?
टैबलेट में फ़ाइल या फोल्डर ढूँढने के दो तरीके हैं। आप या तो टैबलेट पर स्थापित फ़ाइल मैनेजर का प्रयोग करें या तो होम स्क्रीन पर स्थित ऑनलाइन सर्च इंजन का प्रयोग करें।
फ़ाइल मैनेजर का प्रयोग करके होम स्क्रीन पर फ़ाइल मैनेजर या फ़ाइल ब्राउज़र ऐप ढूंढें। उस पर टैप दें। यह सबसे ऊपर माय फ़ाइल दिखाएगा। सूची से वांछित फ़ाइल या फोल्डर को ढूंढें, उसे खोलने के लिए उस पर टैप दें। सर्च इंजन का प्रयोग करके। होम स्क्रीन पर मैग्नीफाइंग ग्लास की तरह दिखने वाले सर्च आइकॉन को ढूंढें। उस पर टैप दें, जिससे एक नई विंडो प्रकट होगी। आप देखेंगे कि उस पर एक क्षैतिज टैब में सर्च लिखा होगा। उसमें जो सूचना आप ढूंढना चाहते हैं, उसके पहचान शब्द लिखें। ऑनलाइन सर्च का परिणाम स्क्रीन पर आ जाएगा। इसको खोलने के लिए वांछित पर टैप दें।